जिस तरह से Gujarat में मुख्यमंत्री बदलते जा रहे हैं और युवा चेहरा ऊपर की ओर जा रहा है, तो भविष्य में या वो एक गोल जो है मुख्यमंत्री का जो सीट है, अपने आप को कहीं देखते हैं वहाँ?
देखिए, मैं भूपेंद्र भाई पटेल का एक मजबूत सैनिक हूँ और उनके साथ इसी प्रकार से आने वाले पाँच साल एक कार्यकर्ता के रूप में Gujarat की सेवा करने के लिए तत्पर हूँ। और आने वाले पाँच साल भूपेंद्र भाई पटेल के मार्गदर्शन में Gujarat में भारतीय जनता पार्टी Gujarat की जनता के लिए खासतौर पे सामाजिक हो, हेल्थ सेक्टर है, एजुकेशन सेक्टर है, लॉ एंड ऑर्डर के सेक्टर्स है, सभी सेक्टर्स को साथ में मिला के और आगे बढ़ाने के लिए हम लोग तैयार हैं।
आखिर में एक सवाल, एमआईएम की बात कर लेते हैं। वो कहते हैं आप लोग सुरक्षा नहीं देते, यहाँ रैलियां नहीं करने देते, मोदी मोदी के नारे लगवा देते हैं। ये मंच आपको इस वक्त दिया है हमने, कुछ जवाब आप उनको देना चाहेंगे? क्योंकि वो तो कहते हैं।
देखिए, देखिए, अब तो आपने अभी जी ट्वेंटी देखा था? जी ट्वेंटी के कुछ फोटोग्राफ्स वायरल हुए थे, मैंने तो देखे थे, आपने देखे थे? ओवैसी साहब को मैं ये कहना चाहता हूँ, ये तो भारत की धरती है। भारत की धरती में जम्मू से लेके कन्याकुमारी तक मोदी मोदी के नारे आपको नींद में भी सुनाई देते हैं, उसका हम क्या करें भाई? जी ट्वेंटी में मुझे तो एक, एक ये देश के युवा नागरिक के तौर से मुझे बहुत गर्व हुआ जब कहीं देश के प्रधानमंत्री भी वहाँ पे मोदी मोदी के नारे जैसे ही माहौल मैंने जी ट्वेंटी में देखा। तो ओवैसी साहब को अब समझ जाना चाहिए, ये तो भारत की धरती पे आप रह रहे हो, यहाँ पे तो मोदी मोदी के नारे सुनाई देंगे। अगर आप लंदन अमेरिका जाओगे वहाँ पे भी मोदी मोदी के नारे लगते हैं, तो क्या वो हम नारे लगवाने जाते हैं? उन्होंने काम किया है तो नारे लगेंगे ही। लोगों के दिल में मोदी है। अब दिल में जाने के लिए अच्छे काम करने पड़ेंगे, वो ओवैसी साहब नहीं समझ पाएंगे ये विषय को। लेकिन ओवैसी साहब की सुरक्षा की अगर बात हो तो ये सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारी है।
हम्म,
Gujarat में जब वो आए, उनके प्रवास की संपूर्ण सु-, सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारी है। उनको किसी भी प्रकार की कोई भी तकलीफ नहीं पहुंचे, ये जिम्मेदारी हमारी। और ये राज्य में कोई भी राजनेता आए, ये बंगाल थोड़ी ना है, यहाँ पे आओ आप खुलेआम चुनाव के प्रचार करो, हम लोग बैठे हैं। और मैं आपकी ओर से, मैं आपके माध्यम से ओवैसी साहब को कहना चाहता हूँ, आप कभी भी Gujarat में आइए, सुरक्षा की यहाँ पे कोई चिंता का विषय नहीं है। और यहाँ पे Gujarat में आने वाला हर एक व्यक्ति वो हमारा मेहमान है, हम उनका स्वागत करते हैं। मेहमानों को खाना हम ज़रूर से खिला लेते हैं, क्योंकि खाने के टाइम पे आओगे तो खाना खिलाते हैं।
हम्म।
हम खाना खिलाते हो, अगर आप उसको ऐसा समझ लो कि ये घर मेरा है, तो ये आपकी भूल है खाली बस, और सब आपका है।